बात है सन उन्नीस सौ उनतालीस की, जब हिटलर ने सितंबर के महीने में पोलैंड पर हमला करके वर्ल्ड वॉर टू का बिगुल बजा दिया। ब्रिटेन ने बिना भारत की जनता की राय जाने भारत को इस युद्ध में घसीटने की कोशिश की। नाइनटीन थर्टी सेवन में हुए इलेक्शन में ग्यारह में से सात प्रोविंसेस पर कांग्रेस का सत्ता में आना साफ साफ दावा करता था कि भारत की जनता का नेशनल ओपिनियन अब आगे बढ़ते हर कदम के लिए अहम था। कांग्रेस ने चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को वार्धा की सेशन में अंग्रेजों के सामने ये साफ कर दिया कि अगर भारत इस युद्ध में उतरा तो एक आज़ाद देश के रूप में। भारत को इस युद्ध का हिस्सा बनाने के लिए अंग्रेजों के द्वारा बहुत से ऑफर सामने रखे गए, जैसे अगस्त ऑफर नाइनटीन फोर्टी, लेकिन हर बार अंग्रेज भारत के लिए डोमिनियन स्टेटस पर अड़े रहे और हमारी मांग थी पूर्ण स्वराज यानी कंप्लीट इंडिपेंडेंस। अंग्रेजों के द्वारा भेजे गए क्रिप्स मिशन नाइनटीन फोर्टी टू ने भी जब उम्मीदों पर पानी फेर दिया, तब गांधी जी ने आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को करो या मरो का नारा देकर quit india movement की शुरुआत की।